नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारे जितने भी केंद्रीय कर्मचारी हैं, पेंशनर और फैमिली पेंशनर्स हैं, उनके लिए बहुत ही बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। सरकार ने हमारे कर्मचारियों की जो बेसिक सैलरी उसको लेकर बड़ा ऐलान किया है। जहां कर्मचारी की बेसिक सैलरी में फ़ायदा होगा, वहां कर्मचारी को नुकसान भी देखने को मिलेगा। जी हां दोस्तों, हम आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल से बताएंगे। जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और पेंशनर से संबंधित न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच सके। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारी जो बेसिक सैलरी बढ़ेगी और साथ ही साथ दोस्तों सीटीसी जो स्ट्रक्चर बदलेगा, इससे हमारे लाखों कर्मचारियों को फ़ायदा भी होगा और नुकसान भी होगा। सरकारी कर्मचारियों का वेतन आयोग जो 7thpaycommission के अनुसार लागू होगा या फिर वेतनमान में सुधार होगा तो उसके जो फ़ायदा होता है, लेकिन आपके लिए लागू होने जा रहा है न्यू वेज कोड की जगह आपकी जेब हल्की होने वाली है। नए वित्त वर्ष में वेतन से जुड़ा न्यू वेज कोड लागू होने वाला है और इसकी वजह से आपकी बेसिक सैलरी बढ़ जाएगी और आपकी सीटीसी का जो स्ट्रक्चर भी बदल जाएगा। बेसिक सैलरी बढ़ने के बावजूद आपके हाथ में या फिर हम अकाउंट में आप पहले की तुलना में कम पैसे आएगा। न्यू वेज कोड के ड्राफ्ट रूल से लगभग तैयार है। न्यू वेज कोड के लागू होने के बाद उन लोगों को फ़ायदा होने वाला है जिसकी बेसिक सैलरी बहुत कम है। नए नियम की व्यवस्था की जाएगी और आपकी कुल सैलरी का 50% आपका बेसिक सैलरी होगा और इसी बेसिक पर आपको पीएफ देना होगा, यानी कि पीएफ में आपका कंट्रीब्यूशन बढ़ेगा, इसके आपकी जो टेक होम सैलरी है वो घट जाएगी। न्यू वेज कोड के मुताबिक हर महीने मिलने वाली पूरी सैलरी की बेसिक का हिस्सा 50% होगा। कुल सीटीसी में मूल वेतन, महंगाई भत्ता और जो रिटेनिंग अलाउंस शामिल होगा, तीनों को जोड़कर मिलने वाली कुल सैलरी हर महीने मिलने वाले वेतन का 50% होना चाहिए। बाकी वेतन में दूसरे भत्ते भी इसमें शामिल किए गए हैं। अभी तो जो सैलरी स्ट्रक्चर है उसमें सीटीसी का बत्तीस फीसदी बेसिक सैलरी होती है। अगर वर्तमान में आपको एक पॉइंट पाँच जीरो लाख रुपए सीटीसी मिलती है तो आपकी बेसिक सैलरी हो जाएगी अड़तालीस हज़ार रुपये, और लेकिन कुल वेतन का पचास फीसदी यानी कि चौबीस हज़ार रुपये हाउस रेंट अलाउंस और बेसिक सैलरी अड़तालीस हज़ार रुपये का दस फीसदी नेशनल पेंशन स्कीम में जाएगा। यानी कि हम बात करेंगे जो एनपीएस में जमा होगा वो अड़तालीस सौ रुपये बेसिक सैलरी से बारह फीसदी यानी कि पाँच हज़ार सात सौ साठ रुपये पी जो प्रोविडेंट फंड है यानी कि ईपीएफ में चला जाएगा।
इसी तरह एक पॉइंट पाँच जीरो लाख रुपए प्रति माह की सैलरी वालों के बयासी हज़ार पाँच सौ साठ रुपये का हिसाब हो गया। अब बाकी के जो सड़सठ चार हज़ार चालीस रुपये आपके जो अन्य भत्ते हैं, जैसे कि हम बात करें स्पेशल अलाउंस है, इसमें बताया गया है उसके रूप में आपको जो मिलते हैं। सैलरी के किस पार्ट पर टैक्स और कौन सा पार्ट जो टैक्स फ्री होगा उस पर भी हम आपको बताते हैं। बेसिक सैलरी जो स्पेशल अलाउंस, बोनस आदि पर आपको पूरा टैक्स देना होगा। फ्यूल और ट्रांसपोर्ट, फ़ोन, अखबार, किताबों के लिए अगर आपको कोई अलाउंस मिल रहा है तो उस पर टैक्स नहीं देना पड़ेगा, यानी कि ये भत्ते टैक्स फ्री हैं। अब हो सकता है कि एचआरए के कुछ हिस्सा पर आपको टैक्स देना पड़े। बेसिक सैलरी का दस फीसदी एनपीएस में जाएगा जो टैक्स फ्री है। ग्रेजुएटी में 20 लाख रुपए तक की राशि पर आपको टैक्स नहीं देना होता। अगर आपके पास ज़्यादा पैसे जमा है तो उस पर आपको टैक्स का भुगतान होगा। दोस्तों ये थे आज की हमारे लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको वीडियो अच्छी लगे। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी बड़े अपडेट के साथ। तब तक के लिए आप सभी को हमारी ओर से जय हिंद, जय जवान, जय किसान।